So hi dear students, आज हम पढ़ेंगे harmonic mean of beta distribution of first kind, okay जी अब harmonic mean को पढ़ने से पहले बहुत जूड़ी है कि आपको harmonic mean की definition clear हो अब ध्यान से सुनिये, harmonic mean किसके इकुल होता है harmonic mean इकुल होता है reciprocal of arithmetic mean किसके reciprocal of arithmetic mean, okay जी reciprocal of arithmetic mean, okay और arithmetic mean किसका, arithmetic mean भी फर्द one upon x का, x का नहीं, one upon x का arithmetic mean, ठीक है अब देखें हम इसको अगर sort out करें के लिए हैं, तो ज्यान से देखें अगर मैं इसको उपर ले जाओ, h को नीचे ले जाओ, मेरे पसा आएगा one by h is equal to arithmetic mean of one by x, आगे हमारे पास यह हमने यहां पर formula apply किया है, one by h is equal to mean किसके equal है यहां पर, हम probability में mean को लेते हैं, expectation of x से, okay, so one upon h actually में किसके equal था, I'm really sorry, यहां पर लिखना रह गया, expectation of one by x के, ठीक है, one upon h किसके equal आगया, expectation of one by x के, okay, अब हम खोल देते हैं, expectation को हम कैसे खोलते हैं, x की value कहां से कहां तक vary करते हैं, beta distribution of first kind में 0 से 1 तक, साथ में आए रही अंदर वाली चीज़ और feed आएगा, function, probability function of one upon x, probability function of fx की value क्या थी, हमारी x raised to power u minus 1, u minus 1 and 1 minus x की power v minus 1, okay, so हम इसको यहां पर रिख देंगे, अब धियान से देखिए, सो यहां साथ में आपर beta भी था, beta of uv, अब धियान से देखिए, x की power यहां पर एक नीचे भी पड़ी है, that is xp power इसको गुरूप पर ले आए, x की power minus 1 बन जाएगी, so minus 1, minus 1 क्या बन गया, minus 2, इसलिए हमारे पसागा, x raised to power u minus 2, साथ में आगा, 1 minus x की power v minus 1, यह हमारा constant था, इसलिए हमने इस integral के बारी रख दिया, अब यह किसका formula बिला, हमने पहले ही पड़ा था कि यह किसका formula होता है, इसका, अगर हमारे पास x की power something minus 1, फिर 1 minus x की power something minus 1 है, तो वो actually में किसके क्लोती है, beta of, beta function of a and b के, इसको हम ऐसे ही मान सकते हैं, कि x की power जो भी होगी, उसमें one add करकर वो पहला होगा, फिर 1 minus x की power जो होगी, उसमें one add करकर, वो दूसरा होगा, सेम यह हमने यहां किया है, इसकी power में one add किया, हमरे बास u minus 1 आ गया, इसकी power में one add किया, हमरे बास लिया आ गया, यह बन गया beta of this, अब beta को हम फर्दर खोलेंगे, beta को खोलने का formula in terms of gamma, हमरे बास यह होता है, beta of a, b, किसकी power होता है, पहले हम इन दोनों के gamma को लग-लग multiply करतेंगे, फिर नीचे आ जाएगा, gamma of this plus this, ओके जी, यह root नहीं, फ्लीज, यह gamma है, सो हमने वही किया, हमने इसको भी खोल दिया, इसको भी खोल दिया, ओके जी, सो देखे, इसको खोलने के लिए हमने क्या किया, इसका gamma लग, इसका gamma लग, फिर उपर इन दोनों का addition, वैसे ही इसका gamma लग, सो री, यह उपर ही रहेगा, अगे चलते हैं आगे नथिंग बट हमें देखना है कि हम किन किन गामा को आगे खोल खोल कर एक दूसरे के साथ कट कर सकते हैं हमें दीख रहा है कि अगर हम U प्लस V को अगर खोल दें तो इसके साथ cancel हो सकता है U को अगर खोल दें तो इसके साथ cancel होता है वैसे यहाँ पर B तो सबघनत लोगी गया था हमने इसकोखोळा गस्वाहर गॉलते है जस्ट अंदरवाले में से 1- कर दिना है अंदर जो पड़ा है उसमें से 1- कर गामा और साथ में वही टाम बाहरा जाएगी वैसे हमने यहाँ पर किया सो हमने इसमें से 1 को माइनस किया, गामा उफ भई तर्मा लींडी ठीक है जी? वैसे ही हमने नीचे U को खोलना था, U से एक माइनस किया, अंदर भी गामा उफ U مाइनस वण लिख दीक है जी? सो आप देखे ये गामा इसके साथ चैंस्ट ओगिया, सिंपल हर्मोनिक में चाहिए सु एच चुपल चला जाएगा यह दरा कर रेसिपल कलो जाएगा आग यह हमारी पास हर्मोनिक में